Hello friends, welcome back to creative Bahurani. और आज हम बनाने वाले हैं shiv parivar ki dresses. तो उसके लिए मैंने बहुत ही कम मटेरियल लिया है और बहुत ही कम टाइम में बहुत ही आसान तरीके से हम ये ड्रेसेस बनाने वाले हैं। तो मेज़रमेंट्स मैं आपको सभी स्क्रीन पर दिखा रही हूँ। सबसे पहले हम बनाएंगे माता रानी के लिए लहंगा और चुनरी। तो लहंगा मैंने अलग कलर में लिया है और, और ये देखिए दुपट्टा बनाने के लिए मैंने कॉन्ट्रास्ट कलर में रेड कलर में ये फैब्रिक कट कर लिया है। अब देखिए हमें क्या करना है, पहले हमें लहंगा बनाने के लिए इस फैब्रिक के दोनों साइड्स को हेम कर लेना है। फैब्रिक को हेम करने के बाद हम इस पर कुछ गोटा लेस या कोई भी डेकोरेटिव आइटम्स लगाकर इसे थोड़ा सा हैवी लुक दे देंगे। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप माता रानी की और laddu gopal ki dresses बनाने के बहुत सारे वीडियोस देख सकते हैं। उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए या फिर एंड स्क्रीन पर मैं आपको उन सब के वीडियोस के लिंक दे दूंगी। एंड स्क्रीन पर या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप उसे देख सकते हैं। अब हमें क्या करना है, लहंगे की इस तरीके से प्लेट्स बनाते हुए स्टिच कर लेना है। आप चाहे तो इसे हाथ से भी स्टिच कर सकते हैं या फिर आप सिलाई मशीन से भी इसे स्टिच कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये प्लेट्स डालकर मैंने मैंने लहंगा रेडी कर लिया है। लहंगे का अब हम बनाएंगे बेल्ट। तो बेल्ट बनाने के लिए आप माता रानी की मूर्ति की जो भी कमर की साइज़ हो उसी साइज़ में फैब्रिक कट कर लीजिएगा और इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए बेल्ट बना लेंगे। और बेल्ट बनाने के बाद हम इसमें गोटा लेस इंसर्ट करके माता रानी को पहनाने के लिए, ये देखिए इस तरीके से ऊपर भी मैंने गोटा लगा दिया है। अब इसके अंदर ये एक गोट, गोटे की एक लेस हम इंसर्ट कर देंगे ताकि हम माता रानी के कमर में इस लहंगे को बांध सकें। तो ये हमारा इजी सा लहंगा बिल्कुल एक दो मिनट में बनकर रेडी हो जाएगा। बहुत ही आसान तरीका बना बता रही हूँ जिससे आप आसानी से लहंगा खुद बना सकें। दुपट्टा बनाना और भी इजी है। उसके लिए आप क्या करेंगे, इस तरीके से गोटा लेस चारों तरफ भी लगाकर डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने दो साइड इसके गोटा लेस लगाया, दो साइड से मैंने इसे हेम कर दिया है। ये देखिए इस तरीके से Mata Rani ki dress बनकर रेडी हो गई है बहुत ही आसानी से। अब हम बनाएंगे shivji ki dress. तो उसके लिए मैंने ये वाइट फैब्रिक कट कर लिया है। मेजरमेंट मैं आपको दिखा देती हूँ। इसे भी हम बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप आसानी से shiv parivar ki dresses बना सकते हैं। तो उसके लिए देखिए क्या करेंगे, हम इसको चारों तरफ से हेम कर लेंगे और एक साइड में या फिर दोनों साइड्स में आप गोटा लेस लगाकर इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने वाइट फैब्रिक लिया है, आप चाहें तो कलरफुल फैब्रिक भी ले सकते हैं। तो ये दो ड्रेसेस हमारी बनकर रेडी हो चुकी हैं। अब हम बनाएंगे Nandi ji ki dress. तो उसके लिए मैं एक गद्दी रेडी करने वाली हूँ। तो उसके लिए फैब्रिक कट कर लिया है, दो साइड से इसे स्टिच कर लेंगे।
और इसमें हम फिल कर देंगे थोड़ा सा कॉटन या फिर फाइबर। कॉटन या फाइबर फिल करने के बाद ये देखिए इस तरीके से हम इसमें आराम से फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद इसे हम डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैं सभी आइडियाज़ बहुत ही ईजी बता रही हूँ ताकि आप हाथ से भी स्टिच कर सकें या फिर सिलाई मशीन का यूज़ भी कर सकें। तो ये देखिए हमारी गद्दी बनकर रेडी हो गई है। इसे हम थोड़ा सा कर लेंगे डेकोरेट। तो ये हमारी थर्ड ड्रेस भी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम बनाएंगे गणेश जी की या फिर कार्तिकेय जी की सेम ड्रेसेस। दोनों के लिए हम सेम ड्रेसेस बनाएंगे। मेजरमेंट्स आप उसी हिसाब से लीजिएगा जिस हिसाब से आपकी मूर्ति हो। तो ये देखिए इस तरीके से फैब्रिक कट कर लेंगे। बीच में एक प्लेट इस तरीके से दोनों साइड में ऑपोजिट फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। और इसे भी थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया है मैंने गोटा लेस लगाकर। तो ये देखिए ये एक छोटा सा दुपट्टा भी मैंने रेडी कर लिया है। तो ये हमारी फोर्थ और ये इसी तरीके से सेम हमने फिफ्थ ड्रेस भी रेडी कर ली है। तो ये देखिए shiv parivar की पांचों ड्रेस हमारी बनकर रेडी हो चुकी हैं, बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम मटेरियल से और बहुत ही आसानी से। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके के बहुत सारे वीडियोस भगवान जी की ड्रेस बनाने के मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर रखे हैं, जिसमें laddu gopal ki dress, shiv parivar ki dress, Mata Rani ki dress और भी बहुत सारे वीडियोस आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कोई सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।